हेलो, राधे राधे। आज मैं आपको दो तरह के टेस्टी वाले अचार बनाना सिखाऊँगी, जिसमें कुछ भी मसाला नहीं डालूँगी, सिर्फ़ नींबू, हरी मिर्च और नमक से ही अचार बनाऊँगी। तो चलिए अचार बनाना शुरू करते हैं। ये चार ततैया मिर्च ले ली है मैंने, तेज़ वाली हैं, और हल्दी के पतले पतले स्लाइस कर लिए हैं गोल गोल, और अदरक के भी, और पाँच छः नींबू ले लिए हैं। और हल्दी को अच्छे से धो के साफ़ कर लिया था और बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें। और ये हल्दी को मैं एक छोटे से जार में भर लूँगी। अचार ज़्यादा नहीं बनाना, इसका एक वीक से ज़्यादा चलता नहीं है, ये अचार ख़राब होने लगता है, इसलिए इसको नींबू के रस में ही बनाऊँगी। ये सारी हल्दी मैंने जार में भर ली और जार को फुल नहीं भरना है, इसलिए मैंने एक बार भर के दिखाया। अब मैं इस जार में से थोड़ी सी हल्दी निकाल लूँगी और अब इसमें मैं नींबू का रस और नमक डालूँगी। ये नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैं इसमें नमक डाल रही हूँ, मैं सेंधा नमक ही यूज़ कर रही हूँ। अब मैं इसमें नींबू का रस डालूँगी। ये छः नींबू लिए हैं मैंने और नींबू का रस डालूँगी, लेकिन इसमें बीज बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, बीज से अचार ख़राब हो जाता है। जैसे हम कोई भी चीज़ का अचार बनाते हैं तो तेल उसके ऊपर से तैरता है, पीस एक भी नहीं दिखाई देता। इसी तरह हम हल्दी को पूरी तरह नींबू के रस में डुबा कर रखेंगे। और ठंड में हमें हल्दी ज़रूर खानी चाहिए। इसकी मैंने एक रेसिपी भी शेयर की है। अगर सब्ज़ी नहीं खा सकते तो इस तरह अचार के रूप में खानी चाहिए या दूध में डालकर भी पी सकते हैं हम। और ये अचार तो बहुत ही टेस्टी लगता है क्योंकि इसमें तेल वगैरह कुछ भी नहीं है, सिर्फ हल्दी, नमक और नींबू है। खट्टा खट्टा बहुत ही टेस्टी अचार लगता है। लीजिए, ये मैंने छः नींबू का रस इस हल्दी में डाल दिया है और अब इसको मैं मिक्स कर दूँगी हिलाकर। ये हमारा टेस्टी वाला अचार बनकर तैयार हो गया है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, खाने को भी हजम करता है और भूख भी बढ़ाता है। तो चलिए अब हम अदरक का अचार बनाना शुरू करेंगे। और ये अदरक को भी मैंने अच्छे से धो के बिल्कुल इस अदरक का पानी सुखाया हुआ है और ये चार नींबू डालूँगी।
इसका भी वही प्रोसेस है, बीज एक भी नहीं डालूँगी, सिर्फ़ नींबू का जूस जूस डालूँगी अचार में। पहले मैं ये नींबू निचोड़ कर सब नींबू का रस निकाल लूँगी एक कटोरी में। नींबू का रस आप अपनी अदरक के अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन अदरक को डुबा कर ही रखना है। नींबू के रस में अचार ख़राब नहीं होगा और एक वीक से ज़्यादा नहीं बनाना इस अचार को, क्योंकि एक वीक के बाद इसमें खुशबू सी हो जाती है तो एक वीक का ही अचार बनाना है। ये सब नींबू का रस मैंने निकाल लिया है और एक कांच के जार में डाल लिया है और ये जार मैंने अच्छे से धो के सुखा लिया था। अब मैं मिर्च के दो दो टुकड़े कर कर इसमें डाल दूँगी। और अदरक का अचार बहुत ही टेस्टी लगता है, भूख को बढ़ाता है, पाचन क्रिया भी ठीक करता है और किसी को अगर उल्टी उल्टी लगती है तो छोटा सा अदरक का अचार का पीस खा सकता है। बहुत ही अच्छा रहता है अचार अदरक का खाने में भी और ठंड में ही खा सकते हैं हम अदरक को, गर्मी में तो खाई नहीं जाती है। अब नींबू के रस में मैं ये सारी अदरक की स्लाइस डाल दूँगी।
सारी अदरक को मैंने नींबू के रस में डाल दिया था। अब इसको मैं एक बार हिला दूँगी अच्छे से। नींबू के रस में अदरक डूब जाएगी ऐसे हिलाने से। और अब इसमें मैं डाल दूँगी नमक। ये हाफ़ टेबल स्पून मैं काला नमक डाल लूँगी। और हाफ़ टेबल स्पून सेंधा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं इसमें। एक बार इसको मैं फिर हिला दूँ, ढक्कन बंद करके जार को।
डी।
और इसमें और कुछ भी मसाला नहीं डालते हैं इस अचार में। लीजिए, हमारे टेस्टी वाले दो तरह के अचार बनकर तैयार हो गए हैं। एक बार आप भी ज़रूर बनाकर खाएँ। वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी, नए आइडिया, नई कोई गोपाल की ड्रेस के साथ या नई कोई कुर्ती डिज़ाइन के साथ। राधे राधे।